हेलो एवरीवन, आज है 15 अक्टूबर और आज इस वीडियो में हम बात करेंगे मोरपेन लेबोरेटरीज के बारे में। सत्ताईस रुपए का ये शेयर है और देखा जाए तो एक बहुत बड़ी गिरावट ये दिखा चुका है। काफ़ी बड़ी गिरावट हमें मोरपेन लेबोरेटरी में देखने को मिली है। जब कोविड आया था इंडिया में, इस शेयर ने बहुत बड़ी रफ्तार पकड़ी थी, क्योंकि ऑक्सीमीटर बनाने का काम ये कंपनी करती थी और इसके अलावा और भी कई सारे डिवाइसेस है जो ये कंपनी बनाती है। ग्लूकोमीटर, बीपी मीटर, ऑक्सीमीटर, कई सारे डिवाइसेस कंपनी बनाती है और कई सारी मेडिकल की चीज़ें भी ये कंपनी बनाती है, दवाइयों से लेकर कई सारी। वीडियो में डिस्कस करेंगे कि जब इतनी बड़ी गिरावट आ चुकी है मोरपेन लेबोरेटरीज के शेयर में तो खरीदारी के मौके बन भी सकते हैं कि नहीं। तो वीडियो को शुरू करूँ उससे पहले अगर आपने अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ अभी इसे सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि आगे भी बहुत सारे वीडियोस हैं जो आपको काफ़ी ज़्यादा हेल्प करेंगे। तो मोरपेन लेबोरेटरी का शेयर सत्ताईस रुपये का है, गिरावट ज़रूर है, एक महीने में उन्नीस परसेंट तक टूट चुका है, लेकिन ये और नीचे गया था, तेईस रुपये तक गया था ये। अगर आप देखो तो चौंतीस से तेईस तक गया था ये, बाउंस बैक करने की कोशिश करी अट्ठाईस तक गया, अब वापस दो दिनों से ये टूट रहा है, हल्का हल्का सही लेकिन टूट ज़रूर रहा है। एक साल की अगर हम बात करें तो अब तो अड़तालीस परसेंट तक की गिरावट है, साठ रुपए से टूटकर नीचे आया था ये, छत्तीस तक गया, बाउंस बैक दिखा दिया, पचास के ऊपर गया, वापस टूट कर ये नीचे आया था बत्तीस तक, वापस तेजी दिखाकर चालीस पर पहुंचा, वापस टूटकर तेईस तक आया था, वापस तेजी दिखाई है। मतलब कि यार देखो, जब भी तेजी आती है ना, उससे ज़्यादा की गिरावट हमें यहाँ पर देखने को मिल जाती है। जितनी तेज़ी नहीं है उससे ज़्यादा की गिरावट है। पाँच सालों में अगर आप देखोगे तो कोविड के वक्त, जैसे कि मैंने कहा था कि कोविड के वक्त सत्तर रुपये से भी ऊपर ये ट्रेड कर रहा था और कहाँ से भागा था ये, नौ रुपये का शेयर था, सत्तर तक पहुंच गया। मतलब भैया दस गुना पैसा कर दिया था इसका, ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट दस, आठ से दस गुना पैसा बन चुका था लोगों का यहाँ पर, इतनी बड़ी और इतनी शानदार रफ्तार में। लेकिन उसके बाद देखा जाए तो ये लगातार टूट ही रहा है, बीच बीच में कोशिश भी अगर करता है ऊपर उठने की तो ये टूटता ही जा रहा है। मतलब कि अगर शॉर्ट टर्म की तेज़ी है उस पर भरोसा करे कि नहीं, ये अभी के लिए सबसे बड़ी चुनौती है। मोरपेन लेबोरेटरी की ये वेबसाइट है, अगर आप चलोगे तो भैया पता चलेगा कि आ, कई सारी डिवाइसेस बनाती है ये कंपनी, चाहे मैन्युफैक्चर करती है, ग्लूकोमीटर हो, बीपी मीटर हो, ऑक्सीमीटर हो, कई सारी डिवाइसेस ये कंपनी बनाती है। और इनका जो रेवेन्यू भी है वो डायग्नोसिस डिवाइस से आता है सैंतीस परसेंट का। इसके अलावा अगर आप देखोगे तो कंपनी जो है वो कई सारी दवाइयाँ भी बनाती है और इनकी प्रोडक्ट भी जो है वो काफ़ी ज़्यादा अप्रूव्ड नज़र भी आती है। तो देखा जाए तो कंपनी हाँ छोटी कंपनी ज़रूर है, लेकिन जो बिजनेस है वो मुझे उतना छोटा इनका लगता नहीं है। डेफिनेटली हम कह सकते हैं कि इनके अगर आप प्रोडक्ट देखो तो इनकी दो फैसिलिटी, इनकी चार फैसिलिटीज़ है, बयासी से भी ज़्यादा देशों में जाती है, काम करती है कंपनी। इनकी प्रोडक्ट आठ सौ से भी ज़्यादा प्रोडक्ट है, दो हज़ार तीन सौ से भी ज़्यादा एम्प्लॉयज़ यहाँ पर काम करते हैं। तो कंपनी देखो यार डेट फ्री कंपनी है, कंपनी के ऊपर कर्जा एक रुपए का भी नहीं है। ये बहुत अच्छी बात है कि कंपनी के ऊपर कर्जा नहीं है और ये कंपनी अपनी वेबसाइट पे ये चीज़ बनाती बताती भी है।
इतना ही नहीं, अगर आप कंपनी के ऊपर एक नज़र भी करेंगे तो कंपनी देखने में, मतलब बाहर से अगर आप देखोगे तो अच्छी नज़र तो आती है और कई सारे इनकी प्रोडक्ट भी है, 800 से भी ज़्यादा इनकी प्रोडक्ट है, जिसमें अगर आप देखोगे तो यहाँ पर इनके जो बिजनेसेस की अगर हम बात करने जाए तो बिजनेसेस में कई सारी चार मतलब फीवर से लेकर जो दवाइयाँ होती है, नॉर्मल हाउस होल्ड बर्नोल से लेकर कई सारी दवाइयाँ होती है, तो वो ये कंपनी बनाने का भी काम करती है। देखो डिवाइसेस की तो बात ठीक है, लेकिन कंपनी का जो है वो 50% से भी ज़्यादा जो रेवेन्यू निकलता है वो एपीआई से आता है। एपीआई मतलब एक्टिव फार्मास्यूटिकल इंग्रेडिएंट्स, यहाँ से इनका ज़्यादातर रेवेन्यू आता है। और यहाँ पर इनकी मैन्युफैक्चर फैसिलिटीज़ अगर आप देखो तो भैया हिमाचल प्रदेश में देखने को मिल जाएगी, दो हिमाचल प्रदेश में है। और यहाँ पर कंपनी जो है वो काफ़ी बड़े पैमाने पर काम भी कर रही है। कई सारी प्रोडक्ट इनकी अप्रूव्ड है, इनके पास 38 एक्टिव प्रोसेस पेटेंट है, over 20 blockbuster API being manufacture under GMP guidance. तो यहाँ पर कंपनी के पास पेटेंट भी रजिस्टर्ड है। 25 से भी ज़्यादा इनके इंटरमीडिएटरीज यहाँ पर हमें देखने को मिल जाते हैं, 12 से भी ज़्यादा डोजेस यहाँ पर है। देखो कंपनी जो है देखा जाए तो काम तो कर रही है भाई साहब। मोरपेन के बारे में देखें तो मोरपेन स्मॉल कैप कंपनी है, छोटी कंपनी है, 1400 करोड़ का इसका मार्केट कैप है। वॉल्यूम बहुत कम हो चुका है, 12 लाख का ही इसका वॉल्यूम हमें देखने को मिल रहा है। बड़ी क्वांटिटी में शेयर ट्रेड हो नहीं रहे, लेकिन दिक्कत यहाँ पर क्या हुई, दिक्कत यहाँ पर ये हुई कि कंपनी के प्रॉफिट कम हो चुके हैं, रेवेन्यू भी कम हो। देखो कोविड के वक्त इनकी जो डिवाइसेस थी, इनकी जो दवाइयाँ थी, इनकी डिमांड बढ़ चुकी थी, ये हम सबको जानते हैं, ठीक है। तो जाहिर सी बात है ऐसे में इनका जो रेवेन्यू था वो क्वार्टरली 30 करोड़ तक चला गया था, 30 करोड़ तक। लेकिन अब दोबारा इनका रेवेन्यू, सॉरी इनका जो प्रॉफिट में, सॉरी रेवेन्यू नहीं प्रॉफिट, प्रॉफिट 30 करोड़ तक चला गया था और अभी ये 5.5 करोड़ पर आ चुका है क्वार्टर, क्वार्टरली जून में। अभी देखना इंटरेस्टिंग होगा कि अगले क्वार्टर में क्या होता है। अगर अच्छे नतीजे आए तो बेहतरीन चीज़ होगी, अगर नहीं आए अच्छे रिजल्ट्स तो भाई साहब इम्पैक्ट बहुत बड़ा पड़ सकता है यहाँ पर। तो दोनों ही सूरतों में रिजल्ट अच्छा है तो बहुत बड़ी तेज़ी आएगी, अच्छे नहीं आए तो बहुत बड़ी गिरावट भी आप एक्सपेक्ट यहाँ पर कर सकते हो। मोरपेन लेबोरेटरीज के बारे में अगर आप देखोगे तो 100% लोग कह रहे हैं खरीदारी करो। पहली चीज़ तो है कि मेरी बेचने की सलाह नहीं है क्योंकि ऑलरेडी काफ़ी ज़्यादा ये टूट चुका है। और जहाँ तक बात है इनके नतीजे को लेकर तो अभी तक कोई डेट सामने नहीं आई है। जैसे ही कोई डेट सामने आ जाए कि इनके कब रिजल्ट्स आने वाले हैं, डेफिनेटली मैं वीडियो बनाकर आपको अपडेट भी कर दिया करूंगा। और जहाँ तक बात है डिविडेंड की, तो 2002 में पे किया था, उसके बाद कोई डिविडेंड भी इन्होंने पे नहीं किया। देखो आप देखेंगे कि रेवेन्यू में कितना बड़ा जंप था कोविड के दौरान, जो 850 करोड़ का रेवेन्यू था वो सीधा 1500 करोड़ से भी ज़्यादा चला गया। जो प्रॉफिट अगर आप देखो तो वहाँ पर तो भैया झंडे गाड़े थे इन्होंने, 30 करोड़ के जो प्रॉफिट थे ईयरली में बात कर रहा हूँ, वो 100 करोड़ तक चले गए। अभी वापस क्या हुआ, वापस पहले 2023 के फाइनेंशियल ईयर के पहले क्वार्टर में सिर्फ 5.5 करोड़ का ही मुनाफा हुआ है।
तो ये एक प्रॉब्लम ज़रूर है, इनके प्रॉफिट्स और रेवेन्यू अगर नहीं बढ़ते हैं तो शायद हो सकता है कि दिक्कतें सामने इनको झेलनी पड़ जाए। मोरपेन लेबोरेटरीज में देखो तो खरीदारी करने के सही मौके क्योंकि शायद ओवरबोर्ड जोन में नहीं, कोई भी रेड फ्लैग नजर नहीं आ रहा है, डिविडेंड तो पे कर ही नहीं रहा तो अट्रैक्टिव कहाँ से होगा। लेकिन अभी सस्ता है, 5.67 का इसका पी रेशियो है, सेक्टर पी 35 का, मतलब पहली चीज़ तो है कि महंगा नहीं है। अब ये पैसा बना है यहाँ पर, लॉन्ग टर्म में बना है, ठीक है, शॉर्ट टर्म में नहीं बना है। करंट प्राइस कम है इसकी। होल्डिंग के बारे में देखें, शेयर होल्डिंग के बारे में अगर हम बात करें तो 27.12% की होल्डिंग प्रमोटर के पास और ये लेटेस्ट होल्डिंग है सितंबर की, और एक्चुअली में ये थोड़ी सी थोड़ी सी देखा जाए तो बहुत बड़ी होल्डिंग बेची गई है। 36% की होल्डिंग थी प्रमोटर की, वो घट के 27 पर आ चुकी है। बहुत बड़ी होल्डिंग बेची गई है यहाँ पर प्रमोटर्स के द्वारा। इतना ही नहीं, बड़े बड़े फंड हाउसेज ने भी बड़ी बिकवाली करी है। म्यूचुअल फंड तो थे ही नहीं, डोमेस्टिक की 4.07% की होल्डिंग घट के 0.76 पर आ चुकी है। लेकिन एफ आई की भी 0.95% की जो होल्डिंग थी वो घट के 0% पर आ चुकी है। लेकिन शॉकिंगली मुझे लगता है कि रिटेल और अदर पार्टीज की जो 22% की होल्डिंग अदर पार्टीज की थी, रिटेल यहाँ पर दिख नहीं रहे, लेकिन मुझे लगता है कि शायद थोड़ा सा यहाँ पर ग्लिच हो सकता है क्योंकि रिटेल होल्डिंग है, ऐसा नहीं है कि नहीं है, रिटेल होल्डिंग है यहाँ पर। तो डेफिनेटली जैसे ही कोई प्रॉपर अपडेट आती है, हालांकि मैंने 2-3 वेबसाइट को चेक किया था, अभी तक वहाँ पर कोई प्रॉपर अपडेट नहीं आई है, लेकिन जैसे ही आएगी डेफिनेटली मैं आपको उसके बारे में भी अपडेट कर दिया करूँगा। लेकिन हाँ, प्रमोटर ने एक बहुत बड़ा हिस्सा बेचा है, एफ आई ने बिकवाली करी है, इंश्योरेंस कंपनी ने भी बिकवाली करी है, ये हम सब ने देखा। क्योंकि भाई साहब तेज़ी जब आई थी ये तय था कि कोविड के बाद इसमें गिरावट आएगी, और ये मैंने आपको कई बार बताया था कि देखो ये कंपनी जब तक कोविड है तब तक इनके शेयर में तेज़ी है, जब तक, लेकिन जैसे ही कोविड जाएगा यहाँ पर गिरावट देखने को मिल सकती है, और आप वो देख भी रहे हैं यहाँ पर। तो अभी के लिए बस एक ही चीज़ इनको बचा सकती है, वो है इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स। अगर अच्छे आते हैं तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन अगर अच्छे नहीं आते हैं तो अभी के लिए जो शेयर होल्डिंग पैटर्न नज़र आ रहा है वो उतना मुझे पॉजिटिव लग नहीं रहा है। तो वीडियो को यहीं पे एंड करूंगा। पसंद आया हो तो लाइक करो, शेयर करो, चैनल पर अगर आप पहली बार हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब करें। इसके अलावा एक और कंपनी है मार्क्सन्स फार्मा, 48 रुपीज़ का शेयर है और ये भी बहुत बड़ी गिरावट दिखा चुका है यहाँ पर। और अगर आप चाहते हैं कि मैं मार्क्सन्स फार्मा के ऊपर भी एक डिटेल वीडियो लेकर आऊँ तो कमेंट में मार्क्सन्स फार्मा ज़रूर लिखेगा। और मोरपेन लेबोरेटरीज के बारे में आप क्या सोचते हैं, वीडियो आपको कैसा लगा वो भी आप मुझे कमेंट में लिखकर बता सकते हैं। Thank you.